सागित है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल तलरने सपर तो जोग्रफी सीरीज में आज से हम भारते जलवायों विशे शुरू कर रहे हैं और इस टॉपिक की तौरान मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं बहुत सरण शब्दों का प्रयोग करूँ क्योंकि बुक्स कि मांसुन निजलवायों पाई जाती है और अपने आप ही दो सब्दों में बना है और इन्हें हम अलग अलग करके पढ़ेंगे ताकि हमें और अच्छी से समझ में आ पाई तो उशन कटी बंदिया मांसुनी जलवायू आपके भारत में पाई जाती है और जैसा कि मैंने अभी कहा कि यह हैं दो शब्दों से मिलकर बना है एक तो है उशन कटी बंदिया और दूसरा है मांसुनी परकार की तो किस तरह भारत में उस निकटी बंदिय मांसुल जलवायू पाई चाती हैं। तो हम देखते हैं कि पहले उस निकटी बंदिय से हमारा क्या अतात पर रहे हैं। तो हमने अपने पहले वीडियो में देखा था कि पृत्वी को हम बीच औ बीच दो भागों में किस रेखा द्वारा विभाज़त करते हैं। विशुवत रेखा यानकी जीरो डिग्री अक्षांच जो है हमारे पृत्वी को दो बराबर भागों में बाढ़ देती हैं। आप उत्री गोलाद देहों दक्षिनी गोलाद इसके विशन में आपको देखना हो तो आप मेरे जो स्टार्टिंग की इंडियन जोग्रिफ की वीडियो आप देख सकते हैं। और हमने देखा था कि इसके उत्तर में यानकी साड़े तेज़ डिग्री पर ये कौनसी रेखा है आपकी करक रेखा और दक्षिन में साड़े तेज़ डिग्री एक शांस रेखा है आपकी मकर रेखा तो ये करक रेखा और ये मकर रेखा और ये जो विशुवत रेखा है इ उस पर सीधी पढ़ती है इसलिए वर्ष भर आपके इस शेत्र में क्या रहते हैं वर्ष भर इस शेत्र में आपके गर्मी रहती है और जो हम तो इस शेत्र को हम क्या कहते हैं उशिन कटिवंदिय प्रदेश कहते हैं और जेरो डिग्री अक्षांच के उत्तर में हमने कहा यह क healing काधवर परेक्ण है जो आपकी सूर्ख की किड़ने हैं उनका वैंढ़ आपकी जो वर्षड़ कहाँ सिधी पडेती है आपकी विश्वत रेखा पर पडेती है और वर्षड़ जो यहां का आपमान है वर्ष भर अधिक रहता है यानकि वर्ष भर यहां पर अत्यदिक गर्मी पड़ती है इसलिए हम इस शेत्र को किस नाम से जानते है उशिंग कटी बंदिय शेत्र के नाम से जानते हैं तो यह आपका अज़र कौन सा होगा साड़े तेस दिग्री यानकि ये शेत्र और ये शेत्र यानकि साड़े तेस दिग्री नौर्थ अक्षांश और साड़े तेस दिग्री दक्षिने अक्षांश या फिर आप कहले करक रेखा से लेकर मकर रेखा तक का जो आपका शेत्र है यह आपका क्या है उशिंग कटी गर्मी रहती है सूर्ड की सीधि किड़ने के गर्नी करने देखेंगे भारत को जब हमने अपनी फ़र्स वीडियो में पढ़ा था भारत की सीधि क्या है भारत सीथ हे भारत के जो बीचो बीच करक्रेखा गुज़र रही है तो यह आपकी करक्रेखा है यम ने करक्रेखा बनाई है जो कि भारत के विच zone बूचर रही है और करक्रेखा को जो दक्षिनि बंदिय शेत्र है वह तो उस शेत्र में बढ़ रहा है फिर ऐसा क्यों है कि हम पूरी भारत के जलवाई को क्या कह रहे हैं उस इन कटी बंदिय कह रहे हैं तो यहां पर हम इसका बहुत देख लेंगे तो अभी मैंने कहां कि जो भारत का जो उत्तरवाला शेत्र यानके इसके बंदिय कौंसे शेत्र में है श्रितोशन, कटीबंदय शेत्र है जहां उत्तर में आपके इहां पर क्या है नोर्थ पॉल और यह है साथ पौल तो उत्तरवी ध्रूव और दक्षिन ध्रूव पर क्या है आपके अत्यधिक थंड पढ़ती है और इसी कारण से जो आपकी ठंडी हवाई है आपके इस शेतर में आती है यानकि उत्रेवी ध्रूवे से चलकर जो आपकी ठंडी हवाई है वे आपकी जो रूस के जो साइपूर्वी साइबेरिया प्रदेश है आपका साइबेरिया प्रदेश से होकर चीन के शेतर से होकर वे ठंडी हवाई य कारण देखिए मैंने कहा धुवे प्रवेश से थंडी हवाई है वे आपके रूस के साइबेरिया प्रवेश से होकर उसके बात चीन से होकर भारत में प्रवेश नहीं कर पाती यह चीज लियाद रखे भारत में प्रवेश नहीं कर पाती क्यों क्योंकि भारत में हमने पढ़ा और था कि उत्तर से उत्तर पूर्वी शेत्र तब क्या है आपका हिमाली शेत्र है जो कि आपकी जो धुवे परदेश से आने वाले छो थंडी हवाए थी उन्हें क्या है रोक लेता है और इसी कारण से झो भारत की जिल्वायू को कहते हैं जलवायों कहते हैं क्योंकि हमने यहां देखा यहां कि क्या है हिमाले शेत्र है जो कि आपकी शितोषन जो शीत जो पवने थी उन्हें रोक देता है इसलिए जो शीत पवनों का प्रभाव भारती शेत्र में नहीं हो पाता इसलिए यह कारण है कि भारते शेत्र में उ शीतोशन कटिबंदे जलवायू कहने के बजाए क्या कहते हैं पूरे संपूर्न देश में हम उषम कटिबंदे मासुल जलवायू कहते हैं तो यहां पहले हम उषम कंटिबंदे का हमें तातफर चम पूरा हो गया है Driver उषणकर्टिबंदिये गया थो हमारा पूरा प्रदेश में आ रहा था लेकिन जो कि आपकी जो हिमाले है वे हमारे धुरूवे हवाव को यानकी जो हमारे ठंडी हवाव को रोक देती है इसलिए शितोशन जो हवाव का परभाव इस शेतर में नहीं होने की कारण यहां भी क्या रहती है उशनता रहती है यानकी अधिक ठंड नहीं हो पाते जितने की उत्तर में उत्तरी देशों में ह होती है, इसलिए भारत में, जो पूरे शेत्र में कौनसे जलाइउ पाए जाती है उशनה कटी बंद्य जलाइउ पाए तो ये एक चीज आरे पर क्लियर होगी कि क्यों भारत की जलाइउ को तो हम उशन कटीबंदी जिलवायो कहते हैं, अब आगे बढ़ते हैं, अब है कि मानसुनी जिलवायो, कि उशन कटीबंदी तो चलो मालिया कि ठीक है, उशन कटीबंदी अब कहते हैं, कि मानसुनी क्यों कहते हैं, तो ये भी समझ लेते हैं, कि भारत की जिलवायो को उशन कट बढ़े का जाता है उससे पहले समझना यह आवशक्य है कि मांसो जो परिवर्तन के साथ यानकि डिपन के साथ अगर पवनों की जो दिशाए हैं वेढं परिवर्तिथ हो जाए तो उसे हम क्या कहें bit मासुली परदेश कहते हैं. तो दोबारा सेरपीट करती हूँ मानसुली शब्त का प्रयोक तब किया जाता है कि ०्द जब रित्राइब के परिवर्थन के साथ अपकी पर्व ecology दीशाया भी परिवर्थित हो जाये तब हम मानसुली जलवायो का प्रयोक करते हैं. तो भारत में क्यों मांसुनी शब्द का प्रयोग किया जा रहा है जर्वायों के प्रपरिक्षु में यह हमें देखना है तो भारत में जो वर्षा है किन दो मुख्य कार्णों से होती हैं एक है आपकी दक्षिन पस्चमी मांसुन दक्षिन पस्चमी मांसुनी वर्षा जिसो क और दूसरे हैं आपकी उत्तर पूर्वी वर्षा, उत्तर पूर्वी मांसुनी वर्षा, तो देखिए एक एक करके समझते पहले बात करेंगे दक्षणी पास्ट्रमी मांसुनी वर्षा, और यह कब होती है, इस चीज का ध्यान रखें, यह होती है आपकी गर्मियों में, तो ग्रिश्मिरितु में यह जो दक्षिन पस्चमी वर्षा है यह किस कारणों से होती है जो हमारी दक्षिन पस्चमी जो मांसुनी पवने है अगर आप पवने लिखें तो यहां ज्यादा सही रहेगा मांसुनी पवने तो दक्षिन पस्चिम दक्षिन पश्चिम अबतने भारत के स्थल्य भाग में प्रवेश करती है। और इस दोरा आदेखिये। चुकि यह पवने कहां से आ रहे हैं ? आपके जल्ले स्रोतो यानिके समुद्री प्रदेश से आ रहे हैं। इसलिए ये जो हवाई अपने साथ क्या करती है आदर्ता लाती है और जिसके कारण ये पूरे भारती भूख भाग में क्या करती है अत्यधिक वर्षा करती है और ये जब भारती भूख भाग में उत्री भाग में परवेश करती है और हिमाले से टकराती है यहां जाकर तो हिम मारा आगी का विश्य है अभी हमें सिर्फ इतरा समझना है तो हमने देख रहे हैं मानशून पवने आपके दक्षणी पस्च्चुमिन दिशा से आ रही है जो कि भारत में पूरे देश में आपकी वर्षा करती है कौन सी रितू Empress ग्रिश्म रितू अब दूसरा है आपका उत्तर पूर्वी मांसुनी पवने जो उत्तर पूर्वी मांसुनी पवने उत्तर पूर्वी यानकि उत्तर यापका है पूर्वी है यानकि ये जो पवने कहां से आ रही है उत्तर पूर्व यानकि इस दिशा से आ रही है अब देखिए चोकी जो उत्तर पूर्वी मांसुनी पवने हैं ये आपकी कहां से आ रही है ये आपके स्थल्य भाग से आ रही है और ये कहां से आ रही थी आपकी समुद्री भाग से या जल्च रोतों से आ रही थी इसलिए ये अत्यदिक आदर्ता आपने साथ ढ्यांड करक यहां से आएंगे और यहां फिर क्या करेंगे भारत में यहां क्या है आपकी बंगाल की खाड़ी में जब यह पवने प्रवेश करती है तो यह अपने क्या करेंगे पहले शुष्क थी लेकिन जैसे पर्वेश करेंगे अपने क्या करेंगे आदर्ता ग्रहंड करनेंगे और उसके बाद यह बाद जब भारत के तमिलाड़ो के तड़ है अनके जब कौरोमंडल के तट से सिंस्ट के बाद की वहां पर चूंकु हूने आधसा हुई है ये बहांब पर क्या करें गी अत्यदिक वर्षा करती हैं और यह जो वर्षा है यहां पर जो सिंस्ट कौन इंहोंते हैं । तो यह चीज़े हमने देख लिए तो दक्ष्री पस्चिम अभी हमने देख रहा है कि मानसूनी जलवायों क्यूं कह रहे हैं तो मैंने बताया था मान से चलवाई उसे कहते हैं। जब रितुब्चु आ परवर्तन के साथ आपकी जो पवनों की दिशाए हैं वे भी परवर्तित हो जाए। तो यह आपकी क्या है ग्रिश्म रितु? और यह है आपकी सर्दहरू Чtar Quran यानकी सर्दियो का मोसम है। ग्रिशम रिटू के तोरार आपकी हवाया कैसी है, दक्षिन-पस्ठीम यानकि इस दिशा में हैं और जैसे रिटू परवर्थन हो जाएय। जब सर्दिय आ जाती हैं तो रिटू के परवर्तन के साथ जो आपकी होतो, उनगी दिशाय में परवर्तित हो रहए जा है। इसलिए हम भारत की जल्वाय को क्या कहते हैं ओशन कटी बंदिय मांसुरी जल्वायों कहते हैं तो आज समझ आज गया होगा आपको कि क्यों भारत की जल्वाय को ओशन कटी बंदिय मांसुरी जल्वायों कहते हैं अगर फिर भी अगर आपको समझ नहीं आया तो प्लीज वीडियो में हमसमझेंगे कि ए वर्षा अभी थोड़ा देखा है इसको हम पूरो कंप पर्देशों में भारत में अतरदिक वर्षा होती है क्या कारण होता है क्यों कि इन आ। जो में वर्षा नहीं हो पाते इन सब के बाद में हम इससे नेक्स वीडियो में जानेगे आज के लिए इतना ही वीडियो गर अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें और अधिक से अधिक शेर करें तो थैंक यू थैंक यू सो मच